Hello everyone, welcome to Magnet Brains. मैं अभिषेक कुमार। हम लोग इस वीडियो में एक नया चैप्टर स्टार्ट कर रहे हैं और वो नए चैप्टर का नाम है चैप्टर नंबर 12 algebraic expressions. तो NCERT बुक में ये है आपका चैप्टर नंबर 12 और इस चैप्टर में algebraic expressions के बारे में हम लोग समझेंगे। तो आप लोगों ने सिक्स्थ क्लास में वर्ड अलजेब्रा से इंट्रोड्यूस हुए थे कि अलजेब्रा का मतलब क्या होता है। तो बच्चों, हम लोग एक इंट्रोडक्शन, एक ओवरव्यू क्लास सिक्स के बारे में आप लोगों को पहले मैं दे दूं कि सिक्स्थ क्लास में आप इस वर्ड अलजेब्रा से इंट्रोड्यूस हुए थे। तो वर्ड अलजेब्रा का मतलब होता क्या है? अलजेब्रा का मतलब होता है कि जो लेटर्स होते हैं फ्रॉम ए टू जेड, तो जो लेटर्स हैं फ्रॉम ए टू जेड से लेके इनको हम कहते हैं लिटरल नंबर्स। ठीक है, मैथमेटिक्स के अंदर इन लेटर्स को कहा जाता है literal numbers. Literal numbers, numbers की अहमियत दी गई है इन लेटर्स को। कहां से लेके? स्मॉल अल्फाबेट ए से लेके, चलिए दो मिनट, स्मॉल अल्फाबेट ए से लेके आप जब जेड तक कोई भी, कोई भी, मैं कहता हूं कोई भी लेटर का यूज करते हैं, ठीक है, तो ये जो लेटर्स हैं ए से लेके जेड तक, इन लेटर्स को हम लिटरल लेटर्स बोलते हैं। इसलिए बोलते हैं लिटरल नंबर्स, इसलिए बोलते हैं क्योंकि इन नंबर्स को, इन लेटर्स को आप यूज करके कोई भी एक सपोजिशन कर सकते हैं जिस नंबर की, जिस जिसकी वैल्यू आपको मैथ्स में नहीं पता। मैंने कहा सपोज करो कि आपके पास कुछ नंबर ऑफ टॉफीज हैं, क्योंकि आपको नंबर ऑफ टॉफीज नहीं पता, तो इस केस में आप लोग इन लिटरल नंबर्स का यूज करते हैं। वो लिटरल नंबर्स होते हैं फ्रॉम ए टू जेड। ठीक है, तो ए से लेके जेड तक कुछ भी एक variable, कुछ भी एक वर्ड को जब हम एक लेटर को उठाते हैं, एक नंबर के सपोजिशन में डालते हैं, तो इस केस में ये लिटरल नंबर्स मैथ्स के अंदर वर्ड वेरिएबल्स कहलाते हैं। हम इसको और आगे समझेंगे और हमने ये वर्ड समझा है अलजेब्रा, जो टॉपिक है हमारा algebraic expressions, तो इसमें एक वर्ड है अलजेब्रा। अलजेब्रा का मतलब जब इस तरह के लिटरल नंबर्स और आपके अर्थमेटिक रिलेशंस, अर्थमेटिक रिलेशंस मतलब वो जो आपके फंडामेंटल ऑपरेशंस जो आप बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, पॉजिटिव का साइन, नेगेटिव का साइन, मल्टीप्लिकेशन का साइन, डिवाइड का साइन, जब आप इन लिटरल नंबर्स और इन फंडामेंटल ऑपरेशंस का यूज करते हैं किसी नंबर के साथ में किसी चीज को एक्सप्रेस करने के लिए, तो ये एक मैथमेटिक्स की ब्रांच होती है जो अलजेब्रा से रिलेटेड होती है, जिस जिस ब्रांच को हम अलजेब्रा कहते हैं। तो मैथमेटिक्स की एक ब्रांच है अलजेब्रा, जो आपने सिक्स्थ क्लास में इस वर्ड से इंट्रोड्यूस हुए थे। तो कुल मिला के मैं आपको ये इंट्रोड्यूस कराना चाह रहा था कि लेटर्स रिप्रेजेंट द नंबर्स, ठीक है, और so they are called the literal numbers. We can perform the four fundamental operations on them. हम इनके बीच में ये फोर फंडामेंटल ऑपरेशंस का यूज करके जब किसी चीज को, किसी चीज को एक्सप्रेस करते हैं, तो इस चीज के, इस केस में हम लोग मैथमेटिक्स की एक ब्रांच पढ़ रहे हैं, उस ब्रांच का नाम है अलजेब्रा। ठीक है, तो अब algebraic expressions, ठीक है, तो हमें आप लोगों को ऑलरेडी लीनियर एक्सप्रेशंस इन वन variable, जब linear equations in one variable पढ़ा रहा था, उस थ्योरी को आप लोग वॉच करना, वहां पे मैंने एक्सप्रेशन और इक्वेशन में डिफरेंस बताया है, ठीक है। इक्वेशन क्या होती है, एक्सप्रेशंस क्या होती हैं और algebraic expressions क्या होती हैं। जब हम इतने सारे लेटर्स का यूज करेंगे, जैसे मैं बोल रहा हूं एक्स वाई को आप प्लस कर रहे हैं जेड स्क्वायर के साथ, तो ये एक एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन है, ठीक है। आपने लिटरल नंबर्स का यूज किया, आपने फंडामेंटल ऑपरेशंस का यूज किया और फिर से आपने किसी चीज को, आपने एक लिटरल नंबर को लेके उसका स्क्वायर करके एक चीज को एक्सप्रेस करने की कोशिश की है, तो इस चीज को हम कहेंगे algebraic expressions. I hope आप लोगों को ये चीज पहली स्लाइड समझ आ रही होगी। चलिए हम इसको और थोड़ा अच्छे थ्योरी फॉर्म में समझते हैं कि algebraic expressions have numbers and literal numbers. तो अब आपसे कोई भी पूछे कि एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन का मतलब क्या होता है, मतलब किसी चीज को एक्सप्रेस करना किस फॉर्म में, नंबर्स और लिटरल नंबर्स को लेके। जैसे मैं बोल रहा हूं टू प्लस एक्स, तो टू एक नंबर है और एक्स क्या है, एक लिटरल नंबर है। तो नंबर एंड लिटरल नंबर के बीच में जब कोई ऑपरेशन यूज होता है तो इस तरह की जो एक्सप्रेशंस होती हैं, एक्सप्रेस करने का तरीका होता है, इसी को हम एक्सप्रेशंस, एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन बोलते हैं। In the expression 156 plus x, 156 को हम कहेंगे कांस्टेंट, ठीक है। 156 एक फिक्स्ड वैल्यू, मतलब जैसे यहाँ पे मैंने लिखा है 2 प्लस एक्स, तो 2 एक फिक्स्ड वैल्यू है, हमें पता है कि 2 है, दो टॉफी है मेरे पास, दो टॉफी का जब मैं सम करूंगा किसी नंबर ऑफ टॉफीज के साथ, तो वो नंबर ऑफ टॉफीज मुझे नहीं पता, ठीक है। तो ये चीज जब आपस में एक्सप्रेस की जाती है तो इस केस में इस जो फिक्स्ड वैल्यू होती है इसको हम कहते हैं कांस्टेंट। ये फिक्स है, एकदम कांस्टेंट वैल्यू है, फिक्स वैल्यू है, ठीक है। और जो x है, ये x इस केस में जो लिटरल नंबर है x, ये इस केस में variable, वर्ड variable कहलाता है। तो ये आपको पता होना चाहिए कि किसको कांस्टेंट कहते हैं और किसको variable कहते हैं। अब variable can take various values, variable की कोई भी वैल्यू हो सकती है, कोई भी, और variable कुछ भी हो सकता है, A B C D X Y P Q, कुछ भी हो सकता है, ठीक है। Its value is not fixed, इसकी कभी कोई फिक्स्ड वैल्यू नहीं होती, इस कारण इसको variable कहा जाता है, जो वेरी करता है। variable का मतलब जो वेरी करता है, कांस्टेंट मतलब फिक्स है, वैल्यू फिक्स है, तो इसलिए इसको कांस्टेंट और इसको variable कहेंगे। क्लियर है आप लोगों को? आगे समझिएगा, on the other hand a constant has a fixed value, जो चीज मैंने बोल के बताई वही मैंने सामने लिखा है, तो इसको आप अपनी कॉपी में नोट करते जाना। मैं ये बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है, आगे इन फ्यूचर तक आपको काम आने वाला है, आपके स्कूल लाइफ भी खत्म हो जाएगी उसके बाद भी ये चीज आपके एक रेगुलर लाइफ में काम में आती है। क्लियर है? नेक्स्ट समझिएगा आगे जो मैंने कवर अप कर रहा हूं वो ये है कि मान लो तुम्हारे सामने एक एग्जाम्पल है, x और ऊपर लिखा है मैंने 5। चीज को समझना, x और ऊपर मैंने लिखा है 5 और y उसके ऊपर मैंने लिखा है 7। तो बात को समझना, जब इस तरीके की कोई चीज आपके सामने आती है तो x की पावर में जो 5 है ये एक एक्सप्रेशन है। आपने किसी चीज को एक्सप्रेस किया, आपने x को 5 बार मल्टीप्लाई किया है, क्योंकि 5 बार मल्टीप्लाई होगा इस कारण उसको छोटा करने के लिए हमने x की पावर में 5 लिख दिया है। तो ये चीज जो चीज है ये मैंने चैप्टर में समझाई है पावर एंड एक्सपोनेंट्स में, आप उसकी थ्योरी वॉच करिए, ठीक है। पावर एंड एक्सपोनेंट्स में ये चीज मैंने समझाई है, ये क्या है। अब ये अलजेब्रा में बहुत ज्यादा यूज होने वाला है। आपके सामने एक, एक एक्सप्रेशन होगी, जैसे मैंने बोला x के पावर में 2 प्लस थ्री एक्स, तो इसका मतलब क्या? इसका मतलब ये कि x दो बार मल्टीप्लाई हुआ है। इस केस में इस x को क्या बोलते हैं, तो यही चीज मैं आगे कवर कर रहा हूं। देखा, देखना इसको, in the expression x raise to the power 5 the number slightly to the right, मतलब जो नंबर राइट में है, मतलब ये जो पावर में मैंने चीज लिखी है, ये जो ऊपर लिखा है ना, इसको हम कहते हैं एक्सपोनेंट, इसको हम कहते हैं एक्सपोनेंट। तो ये जो चैप्टर है पावर्स एंड एक्सपोनेंट, उसमें और अच्छा डीप में मैंने चीजों को सॉल्व करना सिखाया है। यहां पे algebraic एक्सप्रेशन में मैं आपको एक छोटा सा इंट्रो दे रहा हूं, ठीक है, कि एक्सपोनेंट किसको कहेंगे, जो नीचे लिखा है उसको बेस कहेंगे और जो ऊपर लिखा है इसको एक्सपोनेंट कहते हैं, पावर कहते हैं, ठीक है। तो the letter along the line as x in x raise to power 5 is called its base. तो बेस किसको कहते हैं, ये जो नीचे लिखा है ना इसको बेस कहते हैं, जो नीचे लिखा है इसको कहते हैं बेस, और जो ऊपर लिखा है ये तुम्हारा है एक्सपोनेंट, या इसको कहते हैं इंडेक्स, या इसको तुम कहते हो जब स्टेटमेंट फॉर्म में तो तुम कहोगे y raise to the power of 7। Power of 7 मतलब उसके सर के ऊपर पावर में लिखा है 7, x raise to the power of 5, ठीक है। तो नीचे वाले को बेस कहते हैं, ऊपर वाले को एक्सपोनेंट कहते हैं। The highest degree of any term in algebraic expression is called the degree of the expression. कोई भी अगर आपको एक्सप्रेशन दी है उसमें अगर सिमिलर वैल्यू है, मतलब सिमिलर variable है, तो इस केस में जो हाईएस्ट पावर है, मतलब x की हाईएस्ट पावर कितनी है 2, यहां पे x की पावर कितनी है 1, तो इस पूरी एक्सप्रेशन की जो डिग्री है, वर्ड डिग्री, इस एक्सप्रेशन की डिग्री कहलाएगी ये 2। तो highest power in an expression is known as a degree of the expression. अब यहां पे मैंने यही चीज लिख के भी दिखाई है जो मैं यहां पे बता रहा था कि x raise to the power 5, x raise to the power 5, 5 को कहेंगे एक्सपोनेंट और x को कहेंगे बेस। तो इस चीज को आप कॉपी कर लो, किसको एक्सपोनेंट कहेंगे, किसको बेस कहेंगे, ठीक है। और जो डिग्री किसको कहेंगे, तो वर्ड डिग्री तुम्हें पता होना चाहिए कि highest degree of any expression is the degree of that expression. ठीक है, तो ये चीज आपको पता होना चाहिए कि डिग्री ऑफ द एक्सप्रेशन का मतलब क्या है। नाइन्थ क्लास में, एट्थ क्लास में आप लोग इसको और डिटेल में आगे पढ़ोगे कि डिग्री ऑफ एक्सप्रेशन होता क्या है। ठीक है, एक ओवरव्यू दिया है मैंने बस, क्लियर। चलिए आगे समझिएगा कि algebraic expressions contain one और मोर टर्म्स। Algebraic expression में एक या एक से ज्यादा टर्म्स होती हैं। तो ये वर्ड टर्म्स का मतलब क्या है, अब समझो। यहां पे जैसे मैं एक एग्जांपल ले रहा हूं, वो एग्जांपल है four x square minus x y. ये एक एक्सप्रेशन है, ये एक algebraic expression है। Algebraic expression क्यों है? क्योंकि यहां पे एक लिटरल नंबर का यूज किया है, यहां पे दो लिटरल नंबर का यूज किया है। क्लियर? तो लिटरल नंबर्स का यूज है, नंबर्स का यूज है और आपके ऑपरेशन लगा हुआ है सब्ट्रैक्शन का। इस पूरी एक्सप्रेशन का जो हाईएस्ट डिग्री है, मतलब degree of this expression is what, 2। Clear? अब इसके अंदर टर्म्स किनको कहेंगे, तो terms contain letters and numbers connected by multiplication, division और पावर्स। मतलब मेरी बात समझना कि टर्म्स किनको कहते हैं। टर्म्स का मतलब होता है जब नंबर और वेरिएबल्स को आप साथ में लिखते हो, मल्टीप्लाई करके लिखते हो, तो ये चीज कहलाती है टर्म और ये चीज कहलाती है term, product of any two literal numbers और नंबर्स। ठीक है, तो ये कहलाती है टर्म जो कि सेपरेट होती है पॉजिटिव और नेगेटिव साइन से। तो पॉजिटिव और नेगेटिव साइन एक एक्सप्रेशन में जिन चीजों को सेपरेट कर रहा है वो चीज कहलाएगी टर्म। मैंने एक छोटा सा एग्जांपल यहां पे लिया, मैं एक थोड़ा बड़ा एग्जांपल आप लोगों को लेके दिखाता हूं। जैसे मैंने बोला two x y plus seven z plus nine p plus three, ये पूरी एक एक्सप्रेशन है। इस एक्सप्रेशन के अंदर इन तीन चीजों का प्रोडक्ट है, यहां पे दो चीजों का प्रोडक्ट है, यहां पे अगेन दो चीजों का प्रोडक्ट है और ये कांस्टेंट है, फिक्स्ड वैल्यू है और ऑपरेशंस लगे हुए हैं बीच में प्लस प्लस प्लस। तो ये पूरी चीज एक टर्म कहलाएगी, ये पूरी चीज एक टर्म कहलाएगी, यहां पे भी नाइन पी एक टर्म कहलाएगी और थ्री एक कांस्टेंट टर्म कहलाएगी। तो कितनी टर्म्स है इस एक्सप्रेशन में? एक, दो, तीन, चार। जो चीज सेपरेट हो पॉजिटिव और नेगेटिव साइन का यूज करके उसको हम कहते हैं टर्म। तो ये चीज मैंने यहां पे समझाया है। We combine terms using addition to make expressions. तो एक्सप्रेशंस बनाने के लिए हम इन टर्म्स का कॉम्बिनेशन करते हैं तो एक एक्सप्रेशन बनती है। तो जब टर्म्स आपस में कंबाइन होती है using the operation sign of plus and negative, Only plus and negative is known as an expression. इस चीज को आप नोट कर लीजिएगा। For example four x square minus x y is an expression, ये एक एक्सप्रेशन है with two terms four x square and minus x y. तो साइन भी साथ में मूव करता है। आप इस चीज को समझना। अगर मैं यहां पे आपको क्लियर करके बोर्ड एक एक्सप्रेशन लिखता हूं, जैसे मैंने लिखा two x minus y plus three z minus twenty, मान लो ये मैंने एक एक्सप्रेशन लिखी है, इसमें टर्म्स क्या क्या हैं, तो आप कहेंगे सर टू एक्स एक टर्म है, y एक टर्म है, बट y टर्म नहीं है, यहां पे माइनस वाई एक टर्म है, यहां पे थ्री जेड एक टर्म है प्लस थ्री जेड, यहां पे माइनस ट्वेंटी एक टर्म है, तो ये एक नेगेटिव इंटीजर है, कांस्टेंट वैल्यू है, फिक्स्ड वैल्यू है, ठीक है। तो माइनस ट्वेंटी एक टर्म है, ऐसे ही यहां पे प्लस थ्री जेड एक टर्म है, यहां पे माइनस वाई एक टर्म है और प्लस टू एक्स एक टर्म है। आपको पता होना चाहिए कि टर्म्स कैसे बताते हैं। तो साइन का जैसा साइन लगा है किसी टर्म के आगे, वो पूरी चीज लेनी है और उसको टर्म बोलना है। तो इसलिए यहां पे हमने माइनस एक्स वाई को एक टर्म बोला है और फोर एक्स स्क्वायर को एक टर्म बोला है इस एक्सप्रेशन के अंदर। इस एक्सप्रेशन में ये चार टर्म्स हैं। तो टर्म्स क्या होती हैं, कांस्टेंट क्या होते हैं, ठीक है, कांस्टेंट फिक्स वैल्यूज को बोलते हैं, एक्सप्रेशन क्या होती है, ये चीज मैंने आपको समझा दी है। तो यहां तक आपको चीज समझ आ गई है। आगे समझना कि when we multiply two or more numbers, जब मैं मल्टीप्लाई करता हूं दो या दो से ज्यादा नंबर्स को together, each of the numbers is called factor of the product. Factor क्या होता है? जिस चीजों के मल्टीप्लिकेशन से कोई नंबर बना है, जैसे मैंने बोला एक नंबर है मेरे सामने 12, ठीक है, ये 12 कैसे बना है, ये 12 कैसे बना है, ये 12 बना है 3 और 4 के मल्टीप्लिकेशन से, ऐसे ही बना है। तो 3 को जब मैंने 4 से मल्टीप्लाई किया तो ये 12 है, तो 12 का फैक्टर क्या है, 12 के फैक्टर है 3 एंड 4। 4 के फैक्टर्स क्या हैं, 4 के अगेन दो फैक्टर्स हैं 2 एंड 2। तो इस तरीके से आपको फैक्टर्स बताने हैं। आगे बहुत सारे ऐसे क्वेश्चंस हैं, एक्सरसाइज 12.1 को देखिएगा, 12.1 और 12.2 में इस तरह के बहुत सारे क्वेश्चंस हैं जहां पे आपको एक एक्सप्रेशन दी है, एक algebraic expression दी है, उसमें से फैक्टर्स को अलग करना है। तो फैक्टर्स क्या होते हैं ये चीज समझना। The numbers 3 and 4 are the factors of the product. Similarly the factors of the product 4xy, अब मैं एक एग्जांपल ले रहा हूं 4xy, तो 4x और y इनमें किस तरह का ऑपरेशन लगा है, इनमें अगर आप ध्यान से देखें तो इसमें एक 4 है जो कि मल्टीप्लाई हो रहा है x के साथ और फिर वो मल्टीप्लाई हो रहा है y के साथ। जब कोई ऑपरेशन नहीं होता एक नंबर और एक लिटरल नंबर के बीच में, एक variable के बीच में, तो वहां पे कोई ऑपरेशन नहीं है, इसका मतलब वहां पे मल्टीप्लीकेशन है। तो 4xy का मतलब है 4 मल्टीप्लाई हो रहा है x से, x मल्टीप्लाई हो रहा है y से। तो इसके फैक्टर्स क्या हैं, इसके फैक्टर्स हैं 4x एंड y।
फिर उसके बाद वो तुमसे पूछ सकते हैं फोर के फैक्टर्स बताओ, तो फोर के फैक्टर्स हैं टू एंड टू। तो टोटल फैक्टर्स इसमें जो दिख रहे हैं वो है four multiplied with x multiplied with y, ठीक है। तो जिनका प्रोडक्ट बना है, जिन चीजों का मल्टीप्लिकेशन करने से प्रोडक्ट बना है, वो फैक्टर्स कहलाते हैं। Here four is called a numerical factor. अब अकेला जो एक आगे एक वैल्यू है फोर, ये एक नंबर है, तो इसको हम कहेंगे न्यूमेरिकल फैक्टर है, और एक्स और वाई को हम कहेंगे लिटरल फैक्टर्स। तो आपको ये दो चीजें पता होनी चाहिए कि फैक्टर्स दो तरह के होते हैं। algebraic एक्सप्रेशन जब भी आपके सामने आएगा तो उस केस में फैक्टर्स दो तरह के होते हैं। कौन कौन से दो फैक्टर्स होते हैं? एक होता है न्यूमेरिकल फैक्टर और दूसरा होता है लिटरल फैक्टर। तो एक न्यूमेरिकल फैक्टर एनएफ लिख देता हूं और एक होता है लिटरल फैक्टर एलएफ। क्लियर है? ये बहुत क्लियर होना जरूरी होना चाहिए। इस चीज को आप ऐसे ब्लॉक डायग्राम में बना लो अपनी कॉपी में। तो फैक्टर्स क्या होते हैं, अभी तक हमने क्या क्या कवर कर लिया। एल्जेब्रा का मतलब क्या है, एक्सप्रेशन का मतलब क्या है, टर्म्स का मतलब क्या है, कांस्टेंट का मतलब क्या है, ठीक है। उसके बाद यहां पे हमने फैक्टर वर्ड समझाया कि फैक्टर वर्ड का मतलब क्या होता है। फिर फैक्टर के अंदर मैंने दो चीजें समझाई कि न्यूमेरिकल फैक्टर किसको कहते हैं और लिटरल फैक्टर किसको कहते हैं। आई थिंक यहां तक आपको चीजें एकदम क्लियर हैं। आगे समझिएगा। नेक्स्ट ये है कि the algebraic expression four x square minus x y consist of two terms. अब यहां पे चीज को समझना कि four x square minus x y, अब मैं आपको अगर पूछता हूं तो इसमें मैं आपसे यह सवाल करूंगा कि बताओ टर्म्स कितनी हैं, तो आप कहेंगे कि सर आप जो टर्म्स पूछ रहे हैं यहां पे टर्म्स हैं four x square and minus x y, यही टर्म्स हैं, ठीक है। इसके अंदर मैं आपसे पूछ सकता हूं कि बताओ न्यूमेरिकल फैक्टर क्या है, तो न्यूमेरिकल फैक्टर ये है आपका फोर और लिटरल फैक्टर क्या है, ये है एक्स स्क्वायर, मतलब एक्स इंटू एक्स। ऐसे यहां पे मैं आपसे पूछ सकता हूं कि न्यूमेरिकल फैक्टर बताओ क्या है, तो यहां पे न्यूमेरिकल फैक्टर क्या है, यहां पे लिटरल फैक्टर तो एक्स मल्टीप्लाइड विथ वाई है, मतलब x and y literal factors हैं, और न्यूमेरिकल फैक्टर है माइनस वन। तो माइनस वन को जब आपने मल्टीप्लाई किया होगा एक्स और वाई के साथ तो ही तो आपका माइनस एक्स वाई एक टर्म बनी होगी। ये टर्म को जब आपने ऐड किया फोर एक्स स्क्वायर के साथ तो आपकी एक एक्सप्रेशन फॉर्म हुई four x square minus x y. अब अभी आपने बोला सर कि ऐड किया, हाँ मैंने ऐड किया। यहां ध्यान देना, अगर मैं प्लस का साइन लगाता हूं और मैं माइनस एक्स वाई को इस तरीके से कंबाइन करता हूं तो ये एक algebraic एक्सप्रेशन बन जाएगी। भाई प्लस इंटू माइनस माइनस होता है, तो ये चीज क्लियर हो जाएगी आप लोगों को, four x square minus x y.
क्लियर है? A term is a product of its factors. तो कुल मिला के अगर तुमसे कोई पूछता है कि what do you mean by the word term, तो उसका जवाब आप देना कि a product of its factors, factors का प्रोडक्ट मिलके एक टर्म बनाता है। इसलिए मैंने ये चीज यहां पे लिखी है, आप इसको कॉपी में लिख लीजिए प्लीज, ठीक है। तो ये चीज क्लियर है, आगे समझिएगा। एक क्वेश्चन तुम्हें आने वाला है NCERT में, बहुत अच्छा क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है कि तुम्हें एक algebraic expression दे दी जाएगी। क्या दे दिया जाएगा? Algebraic expression. और जैसे यहां पे लिखा है कि four x square minus x y, ये एक algebraic expression है, ये वो लोग देंगे और आपसे कहेंगे कि ट्री डायग्राम बनाइए। ट्री का मतलब पेड़, ट्री डायग्राम बनाइए मतलब ऐसा एक डायग्राम बनाइए जो कि पेड़ नुमा दिखे, उसकी पत्तियां हो, उसकी ब्रांचेज हो। तो आप देखना इस algebraic expression में ये इसकी ब्रांचेज हैं और यहां पे इसकी लीव्स हैं, ठीक है। तो आपको बताना है कि टर्म्स क्या हैं और उन टर्म्स के अंदर फैक्टर्स क्या हैं। इस तरीके से जब आप चीज को एक्सप्रेस करोगे तो ये बन जाएगा ट्री डायग्राम। देखना है इसको, four x square minus x y, ये गिवन algebraic expression है। इसके अंदर मैंने ऐसा ब्रांच बनाया और मैंने टर्म्स बताए, पहले टर्म्स को सेपरेट किया। टर्म्स क्या क्या है? Four x square and minus x y. अब इन इस लीफ के अंदर, मतलब इस ब्रांच के अंदर फिर लीव्स हैं, देखिएगा वो फैक्टर्स हैं। तो ये ब्रांचेस हैं, ये फैक्टर्स हैं, मतलब ये लीव्स हैं, ब्रांचेस एंड लीव्स, ठीक है, इसलिए ट्री बोलते हैं। और ये पूरा एक उसका बार्क आप बोल लो, जो एक तना होता है पेड़ का, तो वो तना ये है मेन, इसके अंदर ब्रांचेस क्या है और उसके अंदर लीव्स क्या है, तो इसलिए इसको ट्री डायग्राम बोलते हैं। देखना फोर एक्स स्क्वायर के अंदर फैक्टर क्या है, फोर मल्टीप्लाई हो रहा है एक्स के साथ और एक्स मल्टीप्लाई हो रहा है एक्स के साथ, तो ही तो फोर एक्स स्क्वायर बना। यहां पे ऐसे ही माइनस वन एक्स के और वाई के साथ मल्टीप्लाई हुआ है, तो इसके फैक्टर्स क्या है, minus one x and y, तो यहां बना है माइनस एक्स वाई। तो ये चीज आप अपनी कॉपी में नोट कर लो कि ट्री डायग्राम का मतलब क्या होता है। आपको एक algebraic expression दी जाएगी, आपको एक बार्क दिया जाएगा, आपको एक तना दिया जाएगा पेड़ का, आपको उसकी ब्रांचेस ढूंढनी है, दैट मीन्स आपको टर्म्स ढूंढनी है, और उन ब्रांचेस के ऊपर लगी हुई लीव्स मतलब आपको फैक्टर्स लिखने हैं। तो ये है ट्री डायग्राम बनाने का तरीका। ये दो मार्क्स का क्वेश्चन आपके एग्जाम में आता है। तो ये मैंने आपको थ्योरी में कवर अप किया। 12.1 एक्सरसाइज, 12.2 एक्सरसाइज में इस चीज को हमने समझाया भी है, तो उस वीडियो को भी वॉच करिएगा जैसे ये थ्योरी लेक्चर खत्म होता है। आगे समझना, यहां पे मैंने ट्री डायग्राम आपका क्लियर कर दिया। आगे co-efficient, एक वर्ड आपको पता होना चाहिए कि co-efficient का मतलब क्या होता है। co-efficient का मतलब हिंदी में होता है साथी, जो साथ दे, जो आपके साथ में लिखा है तो साथी, साथ देने वाला, ठीक है। Any factor of a term is called the coefficient of the remaining factor of the term. इसका मतलब ये कि अभी जो हम एग्जाम्पल लेते हुए आ रहे हैं वो एग्जाम्पल हमारा था four x square minus x y.
इस केस में अगर मैं बात करूं तो फोर एक्स स्क्वायर एक टर्म है। इस फोर एक्स स्क्वायर के अंदर अगर मैं आपसे पूछूं कि x का साथी कौन है, x का, x का आप बताओ कि co-efficient क्या है, तो आप कहेंगे x का co-efficient या x स्क्वायर का co-efficient. अगर मैं पूछता हूं आपसे बताइए x स्क्वायर का co-efficient क्या है, तो आप कहोगे x स्क्वायर के साथ मल्टीप्लाई में क्या है, फोर है, मतलब इसका साथी कौन है, फोर। तो एक टर्म के अंदर होता है co-efficient, ठीक है। Any factor of a term, any factor of a term, कितने फैक्टर हैं इस केस में अगर आप देखो तो एक्स स्क्वायर एक फैक्टर है एंड फोर एक फैक्टर है, तो एक्स स्क्वायर का फैक्टर फोर है, मतलब साथ में फैक्टर फोर लिखा है, तो एक्स स्क्वायर का co-efficient है फोर और फोर का co-efficient है एक्स स्क्वायर। अगर सिर्फ एक्स का co-efficient पूछा है इस केस में तो आप कहेंगे फोर एक्स, एक्स का co-efficient क्या है, फोर एक्स। चीज को समझना, जो फोर एक्स स्क्वायर हमने लिखा है ये एक टर्म है, इसमें तीन फैक्टर्स हैं फोर एक्स एंड एक्स, और मैंने आपसे पूछा है सिर्फ एक्स का co-efficient, तो किसी भी एक एक्स को पकड़ लो, इसके साथ में ये फोर एक्स जो है वो इसका साथी है, co-efficient है, तो वही चीज मैंने यहां पे समझाया है। देखना, for an example in the term eight P Q, eight P Q term के अंदर देखिए बोर्ड क्लियर कर देते हैं, एट पी क्यू के अंदर the number eight is the numerical coefficient of P Q. जो एट है ये न्यूमेरिकल co-efficient है, न्यूमेरिकल co-efficient वर्ड पता होना चाहिए कि न्यूमेरिकल co-efficient का मतलब क्या होता है। और जो XPQ है, जो PQ है, इस केस में P is the coefficient of 8Q and Q is the coefficient of 8P। तो न्यूमेरिकल co-efficient 8 है और PQ का अगर हमने न्यूमेरिकल co-efficient पूछा तो उस केस में PQ का न्यूमेरिकल co-efficient 8 होगा। अगर मैंने पूछा कि 8P का co-efficient बताइए तो 8P का co-efficient है Q। अगर मैंने पूछा 8Q का co-efficient बताइए तो इसका co-efficient है P। मैंने पूछा PQ का co-efficient बताइए तो वो है 8। मैंने पूछा सिर्फ 8 का co-efficient बताइए तो आप कहेंगे इसका co-efficient है PQ। तो आपको वर्ड co-efficient का मतलब पता होना चाहिए, इसलिए मैंने इस वर्ड को यहां कवर अप किया है। तो अभी तक आप लोगों ने क्या क्या समझा वीडियो के अंदर? आपने समझा कि भाई एल्जेब्रा क्या होता है, एक्सप्रेशन क्या होती है, टर्म्स क्या होती हैं, constants क्या होते हैं, फैक्टर्स क्या होते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद आपने समझा कोएफिशिएंट्स क्या होते हैं, ट्री डायग्राम कैसे बनता है। तो ये सारी चीजें हमने यहाँ कवर कर ली। लिटरल फैक्टर्स किनको कहते हैं, न्यूमेरिकल फैक्टर्स किनको कहते हैं, ऐसे न्यूमेरिकल co-efficient किसको कहते हैं। तो इतनी सारी चीजें आप लोग अभी तक ग्रैब कर चुके हैं। वीडियो के साथ बने रहना, ठीक है। ऐसा नहीं कि हाँ अब आ गया और भाग गए, ऐसा नहीं है, ठीक है। अभी नहीं आया, अभी बहुत कुछ है आगे सीखने के लिए, ठीक है। अभी तो मैं सिर्फ एक तरह का इंट्रोडक्शन दे रहा हूं वर्ड्स के साथ कि ये सारे वर्ड्स इस चैप्टर में यूज होने वाले हैं। क्लियर है बच्चों?
आगे देखिएगा क्या नेक्स्ट में आप देखना, the terms having the same algebraic factors are called like terms. अब मैं आपको समझा रहा हूं यहां पे कि लाइक टर्म्स क्या होते हैं और अनलाइक टर्म्स क्या होते हैं, ठीक है। तो टर्म्स भी दो तरह के होते हैं। टर्म्स जो हमने वर्ड पीछे समझा, टर्म्स क्या होते हैं ये आपने पीछे सीखा। टर्म्स फिर दो तरह के होते हैं, एक होता है लाइक टर्म्स और एक होता है अनलाइक टर्म्स। क्लियर है? तो ULT लिख दिया यहां पे मैंने और ऊपर LT लिख दिया, ठीक है, like terms and unlike terms, ठीक है। अब लाइक टर्म्स किनको कहते हैं कि terms having the same algebraic factors. कौन से वो जो लिटरल, इसमें इसमें ध्यान देना कि जो लिटरल नंबर्स थे, मतलब वेरिएबल्स जो थे वो एकदम सिमिलर होने चाहिए। एक एग्जाम्पल हम लेते हैं, जैसे मैंने ये वाला एग्जाम्पल लिया है, देखना मुझे इतने सारे टर्म्स दे दिए, हमें दे दिए two x square y minus five x square y, three x square y, ten x square y. क्या ये लाइक टर्म्स हैं? ये सब लाइक टर्म्स हैं। ये टी नहीं है यहाँ पे, आर लाइक टर्म्स, ठीक है। तो ये वर्ड है आर लाइक टर्म्स, ये सब लाइक टर्म्स हैं। क्यों लाइक टर्म्स हैं, ध्यान से देखना, बहुत जरूरी बता रहा हूं। देखो इनका कभी co-efficient मत देखना, कौन सा न्यूमेरिकल co-efficient कभी मत देखना, साइन कभी मत देखना। जब भी लाइक टर्म्स बताने हैं तो लाइक टर्म्स के लिए आपकी नजर सिर्फ इनके वेरिएबल्स पे होनी चाहिए। यहां पे क्या है एक्स स्क्वायर वाई, यहां पे भी अगेन क्या है एक्स स्क्वायर वाई, यहां पे भी अगेन क्या है एक्स स्क्वायर वाई, यहां पे भी अगेन क्या है एक्स स्क्वायर वाई। एकदम सिमिलर, एक्स दो बार मल्टीप्लाई हो रहा है, वाई एक बार मल्टीप्लाई हो रहा है। तो जब फैक्टर्स एकदम सिमिलर होते हैं तो हम ऐसे टर्म्स को लाइक टर्म्स कहते हैं। कौन से फैक्टर? variable फैक्टर्स, ठीक है, वो जो लिटरल फैक्टर्स है, लिटरल फैक्टर्स जब एकदम सिमिलर होते हैं, तो यही चीज मैंने लिखा है, terms having the same algebraic literal factors आना चाहिए था, आर कॉल्ड लाइक टर्म्स। तो मैंने एक एग्जांपल लेके बता दिया। अब फोर पी क्यू और टू पी क्यू ये भी लाइक टर्म्स हैं। देखो फोर और टू मत देखना, क्या देखना है आपको, देखना है P Q and P Q similar है, एकदम सिमिलर है, P मल्टीप्लाई हो रहा है Q के साथ। अगर इसी की जगह पे दिया होता एट क्यू पी और मैं तुमसे पूछता बताओ एट क्यू पी क्या लाइक टर्म है, इन दोनों जैसा है, लाइक मतलब एक जैसा, तो तुम कहोगे हाँ। क्यों हाँ? क्योंकि यहां पे भी Q और P का मल्टीप्लिकेशन हो रहा है। मैं टू इंटू थ्री करूं या थ्री इंटू टू करूं, बात तो सेम होती है। तो ऐसे ही यहां पे P इंटू क्यू करूं या Q इंटू पी करूं, तो ये सारे लाइक टर्म्स हैं। अब अनलाइक टर्म्स क्या होते हैं? जब इनके लिटरल नंबर्स डिफरेंट होते हैं, मतलब वेरिएबल्स डिफरेंट होते हैं। मैं बोर्ड क्लियर कर देता हूं, ध्यान देना अनलाइक टर्म्स की तरफ। तो अनलाइक टर्म्स किनको बोलते हैं? Terms having the different algebraic factors. जब उनके एल्जेब्रिक फैक्टर्स डिफरेंट हो, मतलब जो लिटरल वेरिएबल्स हैं, जो लिटरल नंबर्स हैं, जो वेरिएबल्स हैं, वो जब डिफरेंट हो। Example six x y square and minus two x square y, x दो बार मल्टीप्लाई हो रहा है और y दो बार यहां पे मल्टीप्लाई हो रहा है, तो इस टर्म में और इस टर्म ये अनलाइक टर्म्स कहलाएगा।
Six A B and six A are unlike terms. अब आपको कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, देखो यहाँ पे सिक्स के साथ ए बी का मल्टीप्लीकेशन हुआ है, बट यहाँ पे सिर्फ ए का मल्टीप्लीकेशन हुआ है। तो इस तरीके से लाइक टर्म्स और अनलाइक टर्म्स तुम्हें पता होने चाहिए। क्लियर है बच्चों? नेक्स्ट देखिएगा, तो इसमें देखना काइंड्स ऑफ algebraic एक्सप्रेशन, मैंने आपको बताया किस तरह की algebraic expressions होती हैं। And algebraic expression containing only one term. अब algebraic expression के भी काइंड्स होते हैं, ठीक है, हम उसके लिए वर्ड यूज करते हैं, वर्ड है मोनोमियल, नेक्स्ट वर्ड है यहां पे देखना बाइनोमियल, थर्ड वर्ड है ट्राइनोमियल, फिर एक वर्ड है पॉलिनोमियल। ध्यान देना, types of algebraic expression NCERT और आरडी शर्मा में कई तरह के ऐसे क्वेश्चंस दिए हैं जहां पे तुम्हारे सामने एक्सप्रेशंस लिख देंगे और तुम्हें बता पूछेंगे, क्वेश्चन आएगा वन मार्क्स का कि बताओ ये एक्सप्रेशन किस तरह की है, ठीक है, ये algebraic expression किस टाइप की है। तो मोनोमियल, मोनो का मतलब होता है सिंगल, वर्ड मोनो, मोनो का मतलब होता है सिंगल। तो जब सिंगल टर्म हो तो हम उसको कहते हैं मोनोमियल, ठीक है। An algebraic expression containing only one term is called a monomial. Algebraic expression containing two terms, जब दो टर्म्स होती हैं तो हम वर्ड यूज करते हैं बाइनोमियल। बाई, बाई का मतलब टू, दो टर्म्स वाला। और ये वर्ड एक चल रहा है नोमियल, नोमियल, इसके आगे भी एक वर्ड चल रहा है मियल, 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 M I A L, M I A L, तो वो एक अलग वर्ड है, उसका मतलब एक algebraic expression की बात हो रही है। मोनो मतलब सिंगल, बाई मतलब टू, और ट्राई, टी आर आई, ट्राई का मतलब होता है तीन टर्म्स, थ्री टर्म्स। तो जब किसी एक्सप्रेशन में, किसी algebraic एक्सप्रेशन में तीन टर्म्स होती हैं तब हम उसको कहते हैं ट्राइनोमियल। जब एक या एक से ज्यादा टर्म्स दी हैं, फिर कितनी भी दी हो, वन या वन से ज्यादा, वन से ज्यादा टू दी हैं, वन से ज्यादा थ्री दी हैं, अगर टू दी हैं तो आप कहेंगे बाइनोमियल, सिंगल दिए तो मोनोमियल, तीन दिए तो ट्राइनोमियल, बट चार दिए हैं, पांच दिए, छह दिए, सात दिए, दस दिए, उस केस में क्या बोलोगे? उस केस में हम वर्ड यूज करते हैं पॉलिनोमियल। वर्ड पॉली, पॉली का मतलब होता है मैनी। केमिस्ट्री में ये वर्ड बहुत यूज होता है, poly, P O L Y, polythene. आपने साइंस में ये वर्ड, मतलब आप अपनी डेली लाइफ में एक वर्ड यूज करते हो पॉलीथीन, मतलब मैनी नंबर्स ऑफ इथीन जब आपस में मैच होते हैं तो पॉलीथीन बनती है, इथीन, ठीक है। तो वो केमिस्ट्री का पार्ट है, मैथ्स की बात करते हैं। पॉलिनोमियल का मतलब जब नंबर ऑफ टर्म्स वन या वन से ज्यादा नंबर ऑफ टर्म्स जब आपस में कंबाइन होती हैं एक एक्सप्रेशन बनाने के लिए, तो हम वर्ड यूज करते हैं पॉलिनोमियल। नाइन्थ क्लास में आप बहुत डिटेल में पढ़ने वाले हो पॉलिनोमियल्स के ऊपर, पूरा एक चैप्टर है, ठीक है।
तो जब एक algebraic एक्सप्रेशन तुम्हारे सामने आए तो आपको ये पता होना चाहिए कि वो पॉलिनोमियल है, मोनोमियल है, बाइनोमियल है, ट्राइनोमियल है। कुछ एग्जाम्पल ले लेते हैं, ठीक है। एग्जाम्पल देखना, मान लो मेरे सामने एक एक्सप्रेशन लिखी है सिर्फ 2x, सिर्फ 2x मतलब 2 is multiplied with any literal number, और ये एक एक्सप्रेशन है, ये मैंने कुछ चीज एक्सप्रेस कर दी, 2 मल्टीप्लाइड विथ एनी नंबर। मेरे पास दो टॉफी हैं, जब इन दो टॉफीज को मैं मल्टीप्लाई करूंगा नंबर ऑफ पीपल के साथ तो मुझे पता चल जाएगा मुझे कितनी टॉफीज की जरूरत है। तो 2x, 2x मतलब एक मोनोमियल, सिंगल टर्म मतलब मोनोमियल। इसके बाद मैं एक एग्जांपल लेता हूं 2x plus 7y। यहां पे देखना ये एक एक्सप्रेशन है, 2x एक टर्म है, 7y एक टर्म है, हमने टर्म पीछे समझा है, दो टर्म है इसलिए इसको कहेंगे बाइनोमियल। इसके बाद एक एग्जांपल लेते हैं 2x plus 7y plus 3, इसमें तीन टर्म है तो ये है ट्राइनोमियल। अब वन या वन से ज्यादा वाली टर्म्स को हम कुल मिला के पॉलिनोमियल बोलते हैं। अगर इसके आगे चार टर्म होती तो उसके लिए अलग से नाम देने से अच्छा हम वर्ड यूज करेंगे पॉलिनोमियल। पांच टर्म होती हम बोलते पॉलिनोमियल। वो आपसे पूछ सकता है क्या 2x पॉलिनोमियल है? हाँ, 2x भी पॉलिनोमियल है, 2x plus 7y भी पॉलिनोमियल है, 2x plus 7y plus 3 भी पॉलिनोमियल है। बट ये तीन के लिए तो इजी नाम था, मोनो, बाय एंड ट्राई, ठीक है। इसके आगे जितने भी टर्म्स हैं आपको उसको पॉलिनोमियल बोलना है। In general, an expression with one, with one or more terms is called a polynomial. Thus each of this a polynomial. ठीक है, ये जितने मैंने लिखे हैं ये सब पॉलिनोमियल्स हैं। तो इस तरीके से आपको पता होना चाहिए कि algebraic एक्सप्रेशन के भी काइंड्स होते हैं। क्लियर है बच्चों? तो मोनोमियल, बाइनोमियल, ट्राइनोमियल 1 मार्क्स का क्वेश्चन आता है। आगे समझना कि हमें इस तरह का क्वेश्चन आ सकता है। क्या क्वेश्चन है? हमें वैल्यू फाइंड करने के लिए क्वेश्चन आएगा। कैसे? कि 10 माइनस टू एक्स मुझे एक algebraic एक्सप्रेशन दे दी जाएगी और बोला जाएगा कि x की वैल्यू माइनस थ्री है, तो वैल्यू निकालो, मतलब इस एक्सप्रेशन की वैल्यू निकालो। तो एक्सप्रेशन की वैल्यू निकल सकती है जब लिटरल नंबर मतलब variable की वैल्यू दी होती है। यहां पे समझना x की वैल्यू दी है, x की वैल्यू कितनी दी है? माइनस थ्री। उठाओ यहां x की जगह सब्सटीट्यूट कर दो, देखना कैसे करेंगे। 10 माइनस टू, यहां तक तो हमें पता है चीज। अब x की जगह पे माइनस थ्री डालना है तो 2 और x का रिलेशन आपस में मल्टीप्लाई है, तो क्या मैं 2 के साथ माइनस थ्री को मल्टीप्लाई कर दूं?
ठीक है, अब समझना क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा ten minus two minus three, minus into minus, bracket का मतलब मल्टीप्लाई होता है, तो माइनस इंटू माइनस हो जाएगा प्लस और टू इंटू थ्री हो जाएगा सिक्स, तो टेन प्लस सिक्स मतलब आंसर आएगा सिक्सटीन। तो हमें इस तरह के क्वेश्चंस आते हैं जहां पे आपको एक एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन दी जाएगी और आपको एक variable, मतलब variable जितने वेरिएबल्स हैं उनकी वैल्यू दे दी जाएगी, आपको सिर्फ वैल्यू को सब्सटीट्यूट करना है और उस एक्सप्रेशन की वैल्यू निकालनी है। क्लियर है? किसकी वैल्यू निकालनी है? एक्सप्रेशन की वैल्यू निकालनी है। ऐसे ही आगे समझना, it if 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 a is equals to three, अगर a की वैल्यू थ्री है, b की वैल्यू टेन है, p की वैल्यू माइनस टू है, तो आप वैल्यू निकालो इस एक्सप्रेशन की। क्या है एक्सप्रेशन? फोर ए माइनस फाइव। तो चलो इधर कर देते हैं हम फोर ए माइनस फाइव और four a minus five, a की वैल्यू क्या है? A की वैल्यू है थ्री, तो देखो four multiplied with three minus five will give you what? It will give you twelve minus five and twelve minus five का मतलब क्या? सेवन। तो ये आ गया आंसर। ऐसे ही दूसरी चीज समझना, four bracket four bracket a plus five, तो जैसा लिखा है ना चीज को छेड़ना मत, वैसे का वैसे ही लिखे रहने देना, बस जिसकी वैल्यू दी है वो वैल्यू उठा के वहां डाल दो। ए की वैल्यू कितनी दी है? थ्री, तो हम यहाँ पे फोर ब्रैकेट थ्री प्लस फाइव करेंगे और थ्री प्लस फाइव होता है एट, फोर इंटू एट होता है थर्टी टू, तो इसकी आंसर आएगा थर्टी टू। क्लियर है? ऐसे ही एक हमें दिया है पी बी स्क्वायर, इस चीज को समझना। पी बी स्क्वायर का मतलब क्या? पी की वैल्यू क्या दी है? पी की वैल्यू दी है माइनस टू, तो पी की वैल्यू माइनस टू और पी का रिलेशन बी स्क्वायर के साथ क्या है? मल्टीप्लीकेशन, क्योंकि कोई भी ऑपरेशन नहीं लगा तो वहां पे मल्टीप्लीकेशन लगा है। बी की क्या वैल्यू है? बी की वैल्यू दी है टेन, बी की वैल्यू दी है टेन, तो आप बी की जगह पे टेन डालो और बी के पावर में टू लिखा था, इसका मतलब टेन के पावर में टू आ जाएगा, तो ये हो जाएगा minus two multiplied with hundred, ten into ten is hundred और minus two multiplied with two hundred will give you minus two hundred. Clear? ऐसे ही पी बी होल स्क्वायर का मतलब क्या होता है? ज्यादातर बच्चे यहां गलती करते हैं, इसलिए मैंने ये सारे एग्जांपल्स लिए हैं। बात को समझना, ये दिया है पी बी ब्रैकेट के अंदर पी बी लिखा है और इसकी पावर में टू लिखा है, इसका मतलब आपका बेस क्या है? बेस है पीबी और एक्सपोनेंट क्या है? टू, इस पूरे का एक्सपोनेंट टू है, तो पी की जगह पे आप माइनस टू सब्सटीट्यूट कर दो और बी की जगह पे टेन सब्सटीट्यूट कर दो और इस कंप्लीट की पावर में टू लिख दो। देखो दोनों चीजों का आंसर डिफरेंट आएगा। माइनस टू इंटू टेन होता है माइनस ट्वेंटी और माइनस ट्वेंटी की पावर में टू है, इसका मतलब माइनस ट्वेंटी दो बार मल्टीप्लाई हो रहा है, इसका मतलब क्या कि माइनस ट्वेंटी माइनस ट्वेंटी से मल्टीप्लाई हो रहा है, तो आंसर आएगा पॉजिटिव।
Minus into minus plus, two into two is four और दो जीरो। देखो यहाँ पे आया प्लस फोर हंड्रेड, यहाँ आया था माइनस टू हंड्रेड। तो इन दोनों चीजों में डिफरेंस है, इसमें कंफ्यूज मत होना, इन दोनों चीजों में डिफरेंस है। यहाँ पे ब्रैकेट लगा है तो ये पूरी चीज फोर से मल्टीप्लाई हो रही है, यहाँ पे सिर्फ फोर से ए मल्टीप्लाई हो रहा है, माइनस फाइव मल्टीप्लाई नहीं हो रहा। तो ये तरीका होता है इस तरह के क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करने का। दो मार्क्स का क्वेश्चन आएगा, ठीक है। तो थ्योरी में मैं आपको जानबूझ के ये चीजें समझा रहा हूं, ठीक है, कि आपको वैल्यू ऑफ algebraic expression निकालना आना चाहिए। क्लियर है बच्चों? आगे समझना कि हमें इस पूरे चैप्टर में अब आगे क्या मिलने वाला है। आगे हमें addition and subtraction of algebraic expression perform करना आना चाहिए। तो जब भी हमें इस तरह का क्वेश्चन आएगा कि एडिशन और सब्ट्रैक्शन को परफॉर्म करो algebraic expressions में, तो देखो सबसे पहली चीज आपको जो क्वेश्चन बनेगा वो बनेगा addition and subtraction of like terms, ठीक है। तो एडिशन ऑफ लाइक टर्म्स कैसे करना है, सब्ट्रैक्शन ऑफ लाइक टर्म्स कैसे करना है, ठीक है, and simplification of an expression consisting of like terms, ठीक है। तो ये चीज को समझो, मैं क्या समझाना चाह रहा हूं यहाँ पे। मैं समझाना चाह रहा हूं, मानो कि मुझे 2x के साथ प्लस करने को बोला है सेवन एक्स, ये दोनों लाइक टर्म्स हैं, दोनों लाइक टर्म्स हैं, इन दोनों लाइक टर्म्स को हमें ऐड करना है, तो एडिशन ऑफ लाइक टर्म्स। तो जब इस तरह का क्वेश्चन आता है तो x और x को आप कॉमन ले लेंगे और सिर्फ आगे का जो न्यूमेरिकल co-efficient है टू एंड सेवन इनको ऐड कर देंगे, तो ये आपका आ जाएगा टू प्लस सेवन मतलब नाइन एक्स। तो लाइक टर्म्स जब ऐड होती हैं तो आगे का जो न्यूमेरिकल co-efficient होता है वो आपस में ऐड होगा, लिटरल नंबर आपस में ऐड नहीं होते, ये कॉमन ले लिए जाते हैं। ये बेसिक नॉलेज होनी चाहिए। एक एग्जांपल और लेते हैं, मुझे दिया है सेवन एक्स वाई को ऐड करो थर्टीन एक्स वाई के साथ। देखो एक्स वाई एक्स वाई, तो एक्स वाई एक्स वाई एकदम सिमिलर है, लाइक टर्म्स हैं, दो लाइक टर्म्स ऐड करने के लिए अभिषेक सर आपने बताया था सेवन और थर्टीन को ऐड करो, तो सेवन और थर्टीन होता है ट्वेंटी, और एक्स वाई को कॉमन ले लो, तो ये आंसर है, क्लियर है। यहाँ पे नाइन एक्स आंसर, यहाँ पे ट्वेंटी एक्स वाई आंसर। एक और एग्जाम्पल लेता हूं, एक और एग्जाम्पल क्या कि भाई सेवन एक्स स्क्वायर को आप ऐड करो, या मैं बोल रहा हूं सेवन एक्स स्क्वायर वाई को। अब देखना x की पावर में टू है, x की पावर में टू है, इसको ऐड करो किसके साथ, मैं बोल रहा हूं ट्वेल्व वाई एक्स स्क्वायर के साथ। तो सबसे पहले आपकी नजर ये होनी चाहिए कि जो दो algebraic expression, मतलब जो algebraic expression दिए इसमें जो टर्म्स हैं वो टर्म्स जब आपस में ऐड तभी होंगे जब उनके वेरिएबल्स एकदम सिमिलर होंगे। यहां पे देखना x की पावर में टू है और एक y है, यहां पे एक y है और x की पावर में टू है, इसका मतलब ये दोनों लाइक टर्म है। सेवन प्लस ट्वेल्व होता है नाइनटीन और आंसर आएगा नाइनटीन एक्स स्क्वायर वाई, ये आंसर है।
क्लियर? तो ये तुम्हें पता होना चाहिए कि एडिशन ऑफ लाइक टर्म्स का मतलब क्या, सिमिलर टर्म्स कैसे ऐड होंगी। क्लियर है? आगे समझना, सब्ट्रैक्शन ऑफ लाइक टर्म्स। अगर लाइक टर्म्स का सब्ट्रैक्शन दिया, जैसे दिया है सेवन एक्स वाई में से आप माइनस करो टू एक्स वाई को, तो एक्स वाई है, एक्स वाई है, लाइक टर्म्स है, बट सेवन माइनस टू का मतलब होता है फाइव एक्स वाई। सिर्फ सेवन माइनस टू करना है तुम्हें। मान लो तुम्हें एक क्वेश्चन दिया है माइनस एट एक्स स्क्वायर, ठीक है, और यहां पे दिया है प्लस सेवन एक्स स्क्वायर, तो क्या ये दोनों लाइक टर्म्स हैं? हाँ ये लाइक टर्म्स हैं, क्योंकि यहाँ पे भी एक्स स्क्वायर है, यहाँ पे भी एक्स स्क्वायर है, लेकिन जो co-efficient दिए हैं, जो न्यूमेरिकल co-efficient दिए वो डिफरेंट साइन के साथ दिए। ये माइनस एट है, ये प्लस सेवन है, तो माइनस एट प्लस सेवन का मतलब है माइनस वन एक्स स्क्वायर, ये आंसर है। क्लियर है? तो addition of like terms and subtraction of like terms तुम्हें पता होना चाहिए। कुल मिला के सिंप्लीफाई कैसे करना है वो मैंने तुम्हें सिखाया। क्लियर? तो यहां से हम आगे चलते हैं। और क्या सीखना है हमें? और सीखना है कि सिर्फ जब दो पूरी algebraic expression दी हो, algebraic expression दी हो, इस केस में एडिशन कैसे परफॉर्म करना है। अभी हम जो कर रहे थे इससे पहले, वहां मैंने ये सिखाया था कि लाइक टर्म्स को कैसे ऐड करते हैं, लेकिन यहां पे प्रॉब्लम ये है कि टू एक्स प्लस थ्री को वो बोल रहा है ऐड करो, किसके साथ ऐड करो? ये बोल रहा है थ्री एक्स माइनस सेवन के साथ ऐड करो। यहां पे भी दो टर्म है, यहां पे भी दो टर्म है। देखो अब यहां पे अगर मोनोमियल दिया होता तो two x plus three x हम करते फाइव एक्स आता, बट ये बाइनोमियल है, ये भी बाइनोमियल है, ये भी बाइनोमियल है। तो जब कोई दो बाइनोमियल आपस में ऐड करने को आ जाए या कोई ट्राइनोमियल आपस में ऐड होने को आ जाए तो कैसे करते हैं? तो करने के तरीके दो होते हैं, एक होता है हॉरिजॉन्टल मेथड, एक होता है कॉलम मेथड। दो मेथड सिखा रहा हूं मैं आपको। तो ये जब एक लाइन में लिखते हैं इसको कहते हैं हॉरिजॉन्टल मेथड, और कॉलम मेथड का मतलब जब एक के नीचे एक लिखते हैं। देखना टू एक्स प्लस थ्री को ऐड करना है किसके साथ, थ्री एक्स माइनस सेवन। तो लाइक टर्म के नीचे जब लाइक टर्म लिखते हैं तो इसको कॉलम मेथड कहते हैं। मतलब ऊपर नीचे लिखने के तरीके को कॉलम मेथड कहते हैं, हॉरिजॉन्टल मेथड मतलब एक लाइन में लिखने के तरीके को। तो एक लाइन में लिखने का ये तरीका है और ये कॉलम मेथड है। अब सॉल्व कैसे करेंगे अभिषेक सर, वो भी देख लीजिए। देखिएगा ये हॉरिजॉन्टल मेथड से पहले मैं कर रहा हूं। हॉरिजॉन्टल मेथड क्या कहता है कि दो जो एक्सप्रेशन दिए उनके बीच में एडिशन का साइन लगा दो, ऐड करना है ना हमें, तो जितनी भी एक्सप्रेशन दिए उनके बीच में ऐड का साइन लगा दो, लगा दिया, और पूरी एक्सप्रेशन ब्रैकेट के अंदर बंद होगी, कर दी बंद, ठीक है। अब आगे देखना खोलेंगे कैसे, ब्रैकेट खुलेंगे, टू एक्स प्लस थ्री, इस ब्रैकेट के आगे कोई साइन नहीं है, कोई साइन नहीं है, इसका मतलब आगे प्लस का साइन है, ठीक है। जब ब्रैकेट के आगे कोई साइन नहीं होता, आगे पीछे की बात नहीं कर रहा, आगे कोई साइन नहीं होता तो ब्रैकेट ऐसे का ऐसे ही ओपन हो जाता है। अब इस ब्रैकेट के आगे प्लस का साइन है तो plus into plus will give you plus three x and plus into minus will give you minus seven. ये खोल दिया मैंने। अब लाइक टर्म्स को आपस में अरेंज करो, two x plus three x, ये लाइक टर्म साथ में लिख दी, ये प्लस थ्री माइनस सेवन के बाद चला जाएगा लास्ट में, ठीक है। Two x plus three x होता है फाइव एक्स और माइनस सेवन प्लस थ्री होता है क्या, देखना ये होता है माइनस फोर, ठीक है। तो माइनस सेवन प्लस थ्री ये इंटीजर है, तो दो नेगेटिव इंटीजर पॉजिटिव इंटीजर जब आपस में आया तो माइनस फोर आया, ये आंसर आया। अब कॉलम मेथड देखना, कॉलम मेथड में क्या होता है, लाइक टर्म्स को एक दूसरे के नीचे लिखा जाता है। देखो इसमें भी एक्स था, इसमें भी एक्स है, ये कांस्टेंट था, ये भी कांस्टेंट है, ठीक है। अब यहां पे तुम्हें क्या करना है, ऐड करना है, तो यहां पे एडिशन का साइन लगेगा, ठीक है। प्लस थ्री माइनस सेवन बोल के करना है पीछे से, प्लस थ्री माइनस सेवन, तो ये आ जाएगा नेगेटिव साइन, ठीक है, माइनस फोर। और plus two x plus three x will give you plus five x. देखो ये आसान था, तो five x minus four, five x minus four, ये हॉरिजॉन्टल मेथड, ये कॉलम मेथड, क्लियर है। तो कॉलम मेथड का मतलब लाइक टर्म्स को एक दूसरे के नीचे लिखना है, बस इसको कहीं पे लिख लो, नोट कर लो, क्लियर है। आगे समझना, Subtraction of algebraic expression, subtraction भी दोनों तरीके से होता है, एक हॉरिजॉन्टल मेथड से और एक होता है कॉलम मेथड से, ठीक है। हॉरिजॉन्टल मेथड और कॉलम मेथड दोनों चीज मैं यहां सिखा रहा हूं, देखना अच्छे से। एक एग्जाम्पल लिया है मैंने, पहली एक्सप्रेशन क्या दी है, पहली एक्सप्रेशन दी है twenty four, twenty four A B minus ten B minus eighteen A, ये पहली एक्सप्रेशन दी है। इसको सब्ट्रैक्ट करना है किसमें से, देखना मैं तुम्हें बोल रहा हूं सेवन को सब्ट्रैक्ट करो फ्रॉम नाइन, नाइन में से, तो हम क्या करते हैं, जो बाद में लिखा रहता है उसको पहले लिख देते हैं, तो नाइन माइनस सेवन यही तरीका होता है। तो यही यहां पे भी वही चीज फॉलो करनी है, जो एक्सप्रेशन पहले दी है और बाद में फ्रॉम लिखा है, किस में से सब्ट्रैक्ट करना है, जो बाद में दी है उसको पहले लिखना है। तो हम सबसे पहले लिखेंगे thirty A B plus twelve b plus fourteen a, इसमें से तो ये एक पूरी एक्सप्रेशन है, इसको ब्रैकेट के अंदर डाल दिया। सब्ट्रैक्ट करो, माइनस का साइन सब्ट्रैक्ट करना था, एडिशन में हमने ऐड का साइन लगाया था, सब्ट्रैक्शन में हम नेगेटिव का साइन लगाएंगे। किसको करना है? Twenty four a b minus ten b minus eighteen a. Clear है ये चीज? अब कैसे सॉल्व करना है, देखो ये हॉरिजॉन्टल मेथड है, एक लाइन में लिखना मतलब हॉरिजॉन्टल मेथड। अब ब्रैकेट ओपन होंगे कैसे, देखो इस ब्रैकेट के आगे कुछ नहीं है, डायरेक्टली ओपन कर दो तो ये आ जाएगा thirty a b plus twelve b plus fourteen a minus into plus minus twenty four a b minus into minus plus ten b minus into minus plus eighteen a. अब क्या करना है, इस पूरे को सॉल्व करना है, लेकिन सॉल्व डायरेक्टली मत करना, मेरी बात मान के चलना, तुम्हें पहले रीअरेंजमेंट करना है। लाइक टर्म्स को लाइक टर्म्स के साथ में लिखो। देखो पहली टर्म क्या है, थर्टी ए बी, तो हम यहां लिखेंगे thirty A B. A B वाली और कोई टर्म है, हाँ ये वाली है, तो देखो minus twenty four A B है, तो इस minus twenty four A B को आगे लिख दो। साइन का ध्यान रखना, सिर्फ ट्वेंटी फोर ए बी मत लिखना, माइनस ट्वेंटी फोर ए बी, ये पूरा टर्म आगे आ जाएगा। उसके बाद ए बी वाली कोई टर्म नहीं है, फिर प्लस ट्वेल्व बी, ये ट्वेल्व बी थोड़ा सा आगे खिसक गया था, अब प्लस ट्वेल्व बी के साथ प्लस टेन बी लिख दो, लाइक टर्म है। फिर है प्लस फोर्टीन ए, तो ये आ गया प्लस फोर्टीन ए, और उसके बाद है plus eighteen a. Like terms like terms like terms बना दिया। अब लाइक टर्म्स, ये दोनों लाइक टर्म है, ये दोनों लाइक टर्म है और ये दोनों लाइक टर्म है। अब इनको सॉल्व करो। देखो thirty A B minus twenty four A B, A B A B, तो ए बी आ गया, और तीस में से चौबीस गए तो यहां आएगा सिक्स, तो ये आ जाएगा six A B plus twenty two B plus ये आ जाएगा एट प्लस फोर मतलब ट्वेल्व, ट्वेल्व का टू कैरी वन, थर्टी टू ए। तो ये आ गया आप लोगों का आंसर। बॉक्स में डाल दो और ये आंसर लिख दो। क्लियर है? कोई दिक्कत तो नहीं किसी को? तो ये था हॉरिजॉन्टल मेथड। अब कोई मुझसे तुम में से ये पूछना चाह रहा है कि नहीं इसे कॉलम मेथड भी बताओ, तो कॉलम मेथड देखना, हॉरिजॉन्टल मेथड को कॉपी कर लो। अब कॉलम मेथड देखना। कॉलम मेथड क्या कहता है कि बाद में जो लिखा है, ठीक है, उसको पहले लिखो। देखो यहां को मैं कॉलम मेथड कर रहा हूं, ये है thirty A B plus twelve B प्लस फोर्टीन ए, ये तुम्हारी पहली एक्सप्रेशन थी जिसमें से इसको सब्ट्रैक्ट करना है, तो हम एक अलग पेन का यूज कर लेते हैं इसको समझना कि इसको सब्ट्रैक्ट करना था तो ये नीचे आएगा, क्या आएगा 24 ए बी, लाइक टर्म के नीचे लाइक टर्म, ठीक है, माइनस टेन बी, तो ये आ गया माइनस टेन बी, फिर है माइनस एटीन ए, तो ये आ गया तुम्हारा माइनस एटीन ए। क्लियर है? इसको सब्ट्रैक्ट करना है तो ये सब्ट्रैक्ट के लिए तुम्हें यहाँ पे नेगेटिव साइन लगाना है। जैसे ही सब्ट्रैक्ट करते हो, हमेशा याद रखना सब्ट्रैक्शन कॉलम मेथड में करते समय जो भी नीचे वाले एक्सप्रेशन के साइन है वो डिफरेंट हो जाएंगे, वो चेंज हो जाएंगे, अपोजिट हो जाएंगे। यहां पे था साइन प्लस का ना, ये प्लस का साइन नेगेटिव हो जाएगा, यहां पे नेगेटिव का साइन था ये प्लस हो जाएगा, यहां पे नेगेटिव का साइन था ये प्लस हो जाएगा। और अब तुम्हारा आंसर आएगा, ध्यान देना क्या आंसर आएगा, 30 माइनस ट्वेंटी फोर ए बी। कैसे बोलना है, 30 माइनस ट्वेंटी फोर ए बी, अब प्लस नहीं रह गया, अब क्या हो गया 30 A B minus twenty four A B, ये आ जाएगा सिक्स ए बी। ऐसे ही plus twelve B plus ten B, तो ये आ जाएगा प्लस का साइन और ये हो जाएगा ट्वेंटी टू बी। ऐसे ही प्लस एंड प्लस, तो प्लस फोर्टीन ए प्लस एटीन ए, ये हो जाएगा प्लस फोर प्लस एट ट्वेल्व और थर्टी टू ए। तो ये था आंसर देने का तरीका, क्लियर है? तो ये हमने दे दिया आंसर। मैंने अलग पेन्स का इसलिए यूज किया क्योंकि तुम लोगों को समझ आए कि कहां पे साइन चेंज करना है, क्या नीचे आना है, क्या पहले आना है। तो पहले वो आना है कॉलम मेथड में जो चीज बाद में लिखी है, और जो चीज पहले लिखी है वो यहां पे कॉलम मेथड में बाद में लिखना है, उसके पूरे के साइन चेंज कर देना है, साइन चेंज करके सॉल्व करके आंसर लिख देना है। तो इतना आसान है बच्चों इस चीज को सॉल्व करना। तो फाइनली magnet brains डॉट कॉम पे आप लोग विजिट करिए। मैंने ये टॉपिक यहाँ पे खत्म किया, पूरा थ्योरी आपको algebraic expression का दे दिया। इसके आगे की वीडियोस को आप वॉच करिए जहां पे मैंने ncert के सॉल्यूशन सॉल्व किए 12.1, 12.2, 12.3, इन वीडियोस को वॉच करोगे तो तुम्हें बहुत अच्छे से क्वेश्चन समझ आ जाएंगे। तो ये सब मिलेगा कहां? ये सब मिलेगा गूगल राजा के पास। तो गूगल राजा के पास जाइए, गूगल के पास जाइए, उनसे बोलिए magnet brains डॉट कॉम की एड्रेस पे आपको ले जाए, तो आपको टाइप करना पड़ेगा, गूगल राजा को बताना पड़ेगा कि magnet brains डॉट कॉम के पास जाना है। तो वेबसाइट डालो magnet brains डॉट कॉम, जैसे ही आप ये एंटर करोगे हमारे एड्रेस पे आप लोग आ जाओगे। तो इस तरह का इंटरफेस ओपन होगा। इंटरफेस ओपन होते ही आप नीचे स्क्रॉल डाउन करना, आपके सामने डिफरेंट नंबर ऑफ क्लासेस दिखेंगी। आप class 7 पे क्लिक करिए, जैसे ही class 7 पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे सारे आपके मनपसंद टीचर्स आप लोगों के सामने, सारे सब्जेक्ट्स आपके सामने। जो सा सब्जेक्ट आपको वॉच करना है, आपको Maths वॉच करना है, Maths पे टिक करो, क्लिक करो। जैसे ही वॉच नाउ पे क्लिक करोगे, वॉच नाउ पे क्लिक करते ही आप लोगों के सामने इस तरह का एक इंटरफेस ओपन होगा। मैथ्स 7th क्लास के सारे टॉपिक्स यहाँ पे नीचे वॉच चैप्टर वाइज वीडियोस जहां लिखा है, यहाँ पे सारे चैप्टर वाइज यूनिट वाइज पूरे प्रॉपर तरीके से अरेंज्ड फॉर्म में आपके सामने नंबर ऑफ लेक्चर्स हैं, ठीक है। वहां पे जैसे ही इस पे क्लिक करोगे, क्लिक करते ही आपके सामने वीडियो रन स्टार्ट हो जाएगी। तो बच्चों हम लोग magnet brains डॉट कॉम पे हम लोग आपके लिए मेहनत कर रहे हैं, Kindergarten से लेके क्लास 12 तक फ्री एजुकेशन प्रोवाइड कर रहे हैं। आपको सिर्फ करना क्या है, आपको ऐसे ही प्यार बना के रखना है, ठीक है। अपने दोस्तों को बताइए, जिनको जो होते हैं उनको बताइए कि फ्री एजुकेशन इजीली अवेलेबल है इस समय में। तो बच्चों घर बैठे तैयारी करो, ठीक है। नेक्स्ट एक्सरसाइज को वॉच करो, हम लोग मिलते हैं अब उस एक्सरसाइज में। तब तक अपना ध्यान रखिए, बाय एंड टेक केयर।